सभी दर्शकों का आज के कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। क्या आपने कभी सोचा है कि सेलों के संयोजन की क्या उपयोगिता है? टॉर्च में सेलों का संयोजन किस प्रकार करते हैं? टॉर्च के अंदर सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। किस प्रकार के सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ना उचित होता है और किस प्रकार के सेलों को पास क्रम में जोड़ना उचित होता है? किसी अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात प्रतिरोधों से कैसे पता करेंगे? चार प्रतिरोधों की एक विशेष व्यवस्था द्वारा अज्ञात प्रतिरोध ज्ञात करते हैं, जिसे व्हीटस्टोन सेतु कहते हैं। किसी बंद परिपथ में विद्युत धारा तथा विद्युत विभव को कैसे परिकलित किया जा सकता है, इसके परिकलन के लिए कौन से नियम उपयोगी हैं, ये सब आज के कार्यक्रम के बाद जान सकेंगे। अभी हम सेलों के श्रेणी क्रम संयोजन पर ध्यान केंद्रित करते हैं। श्रेणी क्रम में दो सेलों को जोड़ते समय प्रत्येक सेल के एक टर्मिनल को मुक्त छोड़कर दोनों सेलों के एक टर्मिनल को एक दूसरे से संयोजित करते हैं। दोनों सेलों के विद्युत वाहक बल क्रमशः एप्सिलॉन वन तथा एप्सिलॉन टू तथा उनके आंतरिक प्रतिरोध आर वन तथा आर टू हैं। पहले सेल के धनात्मक तथा ऋणात्मक टर्मिनल के मध्य विभवांतर वी ए वी बराबर वी ए माइनस वी बी बराबर epsilon one minus I R one. उसी प्रकार से दूसरे सेल के टर्मिनल के बीच में विभवांतर वी बी सी बराबर epsilon two minus I R two. अतः संयोजन के टर्मिनल ए तथा सी के मध्य विभवांतर वी ए सी बराबर V A minus V C बराबर V A minus V B plus V B minus V C बराबर epsilon one plus epsilon two minus I R one plus R two. यदि सेलों के संयोजन को एकल सेल से प्रतिस्थापित करें जिसका विद्युत वाहक बल एप्सिलॉन ई क्यू तथा आंतरिक प्रतिरोध आर ई क्यू हो, तब ए तथा सी बिंदुओं के बीच विभवांतर वी ए सी बराबर epsilon E Q minus I R Q होगा। अतः एप्सिलॉन ई क्यू यानी तुल्य विद्युत वाहक बल बराबर epsilon one plus epsilon two तथा तुल्य आंतरिक प्रतिरोध आर इक्विवेलेंट बराबर R one plus R two plus R three. यदि दूसरे सेल को विपरीत क्रम में जोड़ें तो एप्सिलॉन ई क्यू बराबर epsilon one minus epsilon two हो जाएगा। श्रेणी संयोजन के नियम को सेलों की किसी भी संख्या के लिए विस्तारित किया जा सकता है। आइए अब हम सेलों के पास क्रम अथवा समांतर क्रम की चर्चा करते हैं।
इस संयोजन में सभी सेलों के अंत बिंदुओं पर विभवांतर समान होता है तथा सभी सेलों से धारा अलग-अलग होकर किसी बिंदु पर जुड़ जाती है। जब एक सेल को दूसरे सेल से इस प्रकार जोड़ा जाए कि उनके समान ध्रुवता वाले सिरे आपस में जुड़े हों तो इस प्रकार के संयोजन को समांतर क्रम संयोजन कहते हैं। सेलों के पास संयोजन में मान लिया कि I one तथा आई टू सेल के धनात्मक इलेक्ट्रोड से निकलने वाली धाराएँ, चूंकि ये धाराएँ बिंदु बी वन पर मिलती हैं जहाँ से धारा आई बाहर निकलती है, इसलिए आई बराबर लिखा जा सकता है I one plus I two. पहले सेल के टर्मिनलों के मध्य विभवांतर V बराबर V B one minus V B two बराबर epsilon one minus I one R one. इसी प्रकार दूसरे सेल के टर्मिनलों बी वन तथा बी टू के मध्य विभवांतर को लिखा जा सकता है V बराबर V B one minus V B two बराबर epsilon two minus I two R two. यहाँ से आगे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। प्रथम सेल के लिए V बराबर था epsilon one minus I one R one, तो यहाँ से I one को हम इस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। I one बराबर epsilon one minus V upon R two. उसी प्रकार से दूसरे सेल के लिए जो विभवांतर था वो था V बराबर epsilon two minus I two R two, जहाँ से आई टू को निकाला जा सकता है, जहाँ से आई टू को निकाला जा सकता है epsilon two minus V divided by R two, यहाँ पर आर वन आएगा तो I one का मान epsilon one minus V upon R one हो गया, आई टू का मान epsilon two minus V upon R two हो गया। इसलिए कुल धारा आई बराबर I one plus I two, I one का मान लगा दिया epsilon one minus V upon R one plus epsilon two minus V upon R two. आगे हम इसको इस प्रकार लिख सकते हैं, कुल धारा आई बराबर epsilon one upon R one plus epsilon two upon R two minus V one upon R one plus one upon R two. यहाँ एप्सिलॉन टू आएगा, यहाँ पर are to आएगा, V बराबर हो जाएगा epsilon one R two plus epsilon two R one upon R one plus R two minus I R one R two upon R one plus R two. यदि बिंदु बी वन तथा बी टू के बीच एकल सेल हो जिसका विद्युत वाहक बल एप्सिलॉन ई क्यू तथा आंतरिक प्रतिरोध आर ई क्यू हो, तब हम विभवांतर को इस प्रकार लिख सकते हैं, V बराबर epsilon E Q minus I R E Q. अतः एप्सिलॉन ई क्यू बराबर हो जाएगा epsilon one R two plus epsilon two R one upon R one plus R two तथा आर ई क्यू यानी तुल्य आंतरिक प्रतिरोध हो जाएगा R one R two upon R one plus R two. इन दोनों समीकरणों से एक बहुत ही अच्छा संबंध बनाया जा सकता है, एप्सिलॉन ई क्यू भागित आर ई क्यू बराबर epsilon one upon R one plus epsilon two upon R two plus and so on. इसी प्रकार यहाँ पर आप देखिए सभी सेलों के धनात्मक इलेक्ट्रोड एक बिंदु पर तथा ऋणात्मक इलेक्ट्रोड दूसरे बिंदु से जोड़े गए हैं। यदि दूसरे सेल का ऋणात्मक टर्मिनल पहले सेल के धनात्मक टर्मिनल से जुड़ा है, तब सूत्र में एप्सिलॉन टू को माइनस एप्सिलॉन टू से विस्थापित कर सकते हैं। यदि हमारे पास एन सेल समांतर क्रम में या पार्श्व क्रम में जुड़े हैं तो दो बहुत ही उपयोगी सूत्र स्थापित किए जा सकते हैं। Epsilon E Q upon R E Q बराबर epsilon one upon R one plus epsilon two upon R two plus and so on plus epsilon N upon R N. उसी प्रकार से एन सेलों के लिए तुल्य आंतरिक प्रतिरोध के लिए लिखा जा सकता है one upon R E Q बराबर one upon R one plus and so on plus one upon R N. अभी तक की चर्चा पर आधारित एक आंकिक प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न इस प्रकार है, यदि नगण्य आंतरिक प्रतिरोध वाले एन समान सेलों को संयोजित किया जाए तो पार्श्व क्रम की तुलना में श्रेणी क्रम क्यों उचित रहता है? इसको हम इस प्रकार समझेंगे। हम जानते हैं कि एन समान सेलों को जिनमें से प्रत्येक का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are तथा विद्युत वाहक बल एप्सिलॉन है, तो श्रेणी क्रम में जोड़ने पर तुल्य धारा इस प्रकार होगी। एन सेलों के लिए तुल्य धारा I N बराबर एन टाइम्स ऑफ एप्सिलॉन भागित आर प्लस एन आर बराबर epsilon upon R plus R by N.
हमने यहाँ से एन बाहर रखा एप्सिलॉन, नीचे से एन हमने उभयनिष्ठ ले लिया तो ये आ जाएगा R by N plus R. N से एन कट जाएगा तो एन सेलों से प्राप्त धारा I N बराबर हो जाएगा epsilon upon R plus R by N. अब यदि सेल का आंतरिक प्रतिरोध बाह्य प्रतिरोध से कम है, तब एन सेलों से प्रवाहित धारा आई सफिक्स एन बराबर N E divided by R. R बहुत ही यहाँ पर कम है तो एन ऊपर चला जाएगा, तो एन सेलों की कुल धारा I N बराबर N times of epsilon upon R हो जाएगी। उसी तरीके से एक सेल से प्राप्त धारा को इस प्रकार लिखा जा सकता है आई बराबर epsilon upon R plus R. आंतरिक प्रतिरोध बहुत ही कम है बाह्य प्रतिरोध की तुलना में, तो आई बराबर लिखा जा सकता है एप्सिलॉन अपॉन आर. तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक सेल से प्राप्त धारा है एप्सिलॉन बाई आर और एन सेलों से प्राप्त धारा है N times of epsilon by R. अतः यहाँ यह स्पष्ट है कि एन सेलों से प्राप्त धारा एक सेल की तुलना में प्राप्त धारा से एन गुना ज़्यादा होती है। अतः कम आंतरिक प्रतिरोध वाले सेलों के लिए श्रेणी क्रम संयोजन उचित होता है। यदि इन सेलों को पार्श्व क्रम में जोड़ते तो एन सेलों से भी एक सेल के समान विद्युत धारा मिलती। अतः पार्श्व क्रम में सिर्फ अधिक आंतरिक प्रतिरोध वाले सेलों को ही संयोजित किया जा सकता है, जिसे हम इस प्रकार समझ सकते हैं। पार्श्व क्रम में एन सेलों से प्राप्त धारा I N बराबर epsilon upon R plus R by N. पार्श्व क्रम को पार्श्व क्रम में यदि एन सेल हैं तो एन सेलों से प्राप्त धारा को इस प्रकार लिखा जा सकता है, तुल्य विद्युत वाहक बल होगा एप्सिलॉन अपॉन कुल प्रतिरोध हो जाएगा R plus R by N. यदि सेलों का आंतरिक प्रतिरोध बहुत ही ज़्यादा है और बाह्य प्रतिरोध की तुलना में, तो इसको लिखा जा सकता है I N बराबर एप्सिलॉन आर को यहाँ पर नगण्य माना जा सकता है, तो I N बराबर हो जाएगा एन टाइम्स ऑफ एप्सिलॉन भागित स्मॉल are. तो पार्श्व क्रम में एन सेलों से इतनी धारा प्राप्त होगी और एक सेल से प्राप्त धारा आई बराबर होगा epsilon upon R plus R. Capital R बहुत ही छोटा है यहाँ पर, तो एक सेल से प्राप्त धारा हो जाएगी एप्सिलॉन बाई आर. तो इस तरीके से ऐसे सेल जिनका आंतरिक प्रतिरोध बाह्य प्रतिरोध की तुलना में बहुत ज़्यादा है, उनको हमेशा पार्श्व या समानता क्रम में जोड़ना चाहिए, क्योंकि उस समय एन सेलों से प्राप्त धारा होगी एन एप्सिलॉन बाई आर और एक सेल से प्राप्त धारा होगी एप्सिलॉन बाई आर. इससे स्पष्ट है कि अधिक आंतरिक प्रतिरोध वाले सेलों को समानता क्रम में तथा कम आंतरिक प्रतिरोध वाले सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ना उचित रहता है। आपने सामान्यतः देखा होगा विद्युत परिपथों में कभी-कभी कई प्रतिरोधक एवं सेल जटिल ढंग से संबद्ध होते हैं। श्रेणी एवं पास संयोजन के लिए जो सूत्र हमने पहले प्राप्त किए हैं वे परिपथ के सभी विद्युत धाराओं तथा विभवांतरों के लिए हमेशा पर्याप्त नहीं होते। दो नियम जिन्हें किरखॉफ के नियम कहते हैं, विद्युत परिपथों के विश्लेषण में बहुत उपयोगी होते हैं। आइए अब हम विद्युत परिपथ से संबंधित किरखॉफ के नियमों की उपयोगिता पर चर्चा करते हैं, जो आगे इस प्रकार है। यदि किसी प्रतिरोध में धारा का मान अंततः धनात्मक आता है तो धारा की वास्तविक दिशा तीर की दिशा में होती है, और यदि ऋणात्मक निकलता है तो वास्तव में विद्युत धारा की दिशा तीर की दिशा के विपरीत होती है। सेलों के धनात्मक टर्मिनल P तथा ऋणात्मक टर्मिनल N के मध्य विभवांतर V बराबर VP minus V N बराबर एप्सिलॉन माइनस I R. यहाँ आई सेल के अंदर N से P की ओर प्रवाहित विद्युत धारा है। यदि हम सेल से होकर बहने वाली धारा को चिन्हित करते हुए P से N की ओर बढ़ें तो आगे लिखा जा सकता है V बराबर एप्सिलॉन प्लस I R. Kirchhoff के विद्युत परिपथ से संबंधित दो नियम इस प्रकार हैं। पहला संधि नियम, किसी संधि पर प्रवेश करने वाली विद्युत धाराओं का योग इस संधि से निकलने वाली विद्युत धाराओं के योग के बराबर होता है। यह नियम आवेश के संरक्षण के सिद्धांत से संबंधित है। दूसरा नियम पास नियम, प्रतिरोधकों तथा सेलों से सम्मिलित किसी बंद पास के चारों ओर विभव में परिवर्तनों का बीजगणितीय योग शून्य होता है। अतः किसी बिंदु से प्रस्थान कर यदि हम वापस उसी बिंदु पर आ जाते हैं तो कुल परिवर्तन शून्य होना चाहिए। यह नियम ऊर्जा के संरक्षण सिद्धांत पर आधारित है। अभी किरखॉफ के द्वितीय नियम को एक पास में लगाना हम सीखेंगे। तो एक बंद पास ले रहे हैं जो है A H D E F G A, A H D E F G A. तो ए से एच तक जो विभव पात होगा thirty into I one, thirty I one. हम धारा की दिशा में जा रहे हैं तो इसको माइनस का थर्टी आई वन ले सकते हैं। एच से डी तक कोई भी विभव नहीं हो रहा है। डी से ई तक जो विभव हो रहा है twenty I two, twenty I two और धारा की विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो इसको हम प्लस का ट्वेंटी आई टू ले सकते हैं। फिर वन ओम का एक और प्रतिरोध है जिसमें आई टू धारा जा रही है, तो यदि हम ऐसे आ रहे हैं तो धारा की विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो इसको plus I two into one ले सकते हैं, आई टू इंटू वन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक सेल है जिसका विद्युत वाहक बल 80 वोल्ट है, तो ई से एफ, एफ से ए की तरफ आते समय सेल का प्लस आ रहा है तो प्लस आने पर इसको माइनस एट्टी ले सकते हैं, बराबर जीरो हो जाएगा। इसको हम आगे सरल करके लिख सकते हैं, माइनस का thirty I one plus twenty one I two minus eighty बराबर जीरो। तो इस तरीके से इस बंद पास में हमें ये इक्वेशन प्राप्त हो गया, minus thirty I one plus twenty one I two minus eighty बराबर ज़ीरो। कई बार हम इसके साइंस बदल सकते हैं, plus thirty I one minus twenty one I two plus eighty बराबर ज़ीरो, इस प्रकार भी लिख सकते हैं। अभी यहाँ पर एक दूसरा बंद पास है, A H D C B A, A H D C B A. इस बंद पास में किरचॉफ का द्वितीय नियम कैसे लगाएंगे, तो अगेन ए से एच की तरफ गए, विभवपात कितना हो रहा है, thirty I one, thirty I one current की दिशा में जा रहे हैं, धारा की दिशा में इसको माइनस ले सकते हैं। तो ए से एच तक गए, एच से डी तक गए, अब डी से सी तक जा रहे हैं तो यहाँ पर 45 वोल्ट का सेल का नेगेटिव टर्मिनल आ रहा है तो इसको प्लस फोर्टी फाइव ले सकते हैं। फिर सी से बी तक वन ओम का प्रतिरोध है जिसमें I three धारा जा रही है और हम धारा की दिशा में जा रहे हैं तो उसको लिख सकते हैं आई थ्री इंटू वन, धारा की दिशा में जा रहे हैं तो ये हो जाएगा माइनस का आई थ्री इंटू वन। तो इस तरीके से वापस हम ए से चलकर ए पर ही वापस आ गए। अब 40 ओम का प्रतिरोध और यहाँ पर बचा जिसमें हम धारा की दिशा में जा रहे हैं, तो माइनस का 40 और इसमें जो धारा जा रही है वो I three है, तो 40 I three बराबर जीरो। आगे हम इस समीकरण को सरल कर सकते हैं, minus thirty I one माइनस का forty one I three plus का फोर्टी फाइव बराबर ज़ीरो। तो इस तरीके से हमने इस परिपथ में, इस बंद पास में किरखॉफ के द्वितीय नियम को लगाना सीखा। अभी हम किरखॉफ के नियम पर आधारित एक आंकिक प्रश्न को हल करेंगे जो इस प्रकार है। तो अभी हम बंद पास ले लेते हैं A C D A, A C D A. तो ए सी डी ए बंद पास में, ए सी डी ए बंद पास में जो समीकरण है वो कैसे प्राप्त होगा? ए से सी की तरफ जा रहे हैं, सेल का प्लस टेन आ रहा है तो इसको माइनस टेन लिया जा सकता है, माइनस टेन वोल्ट। वन ओम का प्रतिरोध है, इसमें जो विभवपात हो रहा है वन इंटू आई वन, धारा की विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो ये आ जाएगा यहाँ पर I one. सी बिंदु तक पहुँच गए। अब सी से डी तक जो विभवपात हो रहा है धारा की दिशा में जा रहे हैं तो माइनस लेंगे, माइनस का टू, और यहाँ इस प्रतिरोध में जो धारा है वो है I two plus I three minus I one, minus I one. A से सी तक गए, सी से डी तक, अब डी से ए तक धारा की विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो plus four I one minus I two, plus four I one minus I two बराबर जीरो, क्योंकि वापस हम ए तक आ गए। अब इसको यदि हम सरल करें तो ये प्राप्त होगा minus ten plus I one minus two I two minus two I three plus two I one plus four I one minus four I two बराबर जीरो। अभी सबको एडजस्ट कर दें, I one two I one four I one, तो ये आ जाएगा सेवन आई वन। उसी तरीके से minus two I two minus four I two, ये हो जाएगा माइनस का six I two minus two I three minus two I three is equal to टेन। तो ये एक समीकरण यहाँ से प्राप्त हो जाएगा। Seven I one minus six I two minus two I three बराबर टेन। अभी हम अगला बंद पास लेते हैं। ए सी डी ए बंद पास में हमें एक समीकरण प्राप्त हो गया था। अब अगले बंद पास ए बी सी ए में, ए बी सी ए में हम कैसे समीकरण प्राप्त करेंगे? तो पहले ए से बी तक जा रहे हैं, फोर आई टू, कितना विभव पात हो रहा है, फोर आई टू। धारा की दिशा में जा रहे हैं तो इसको माइनस ले सकते हैं। बी से सी में धारा की दिशा में जा रहे हैं तो इसको भी ले सकते हैं minus two I two, two I two minus two I three. फिर सी से ए की तरफ जा रहे हैं तो धारा की दिशा में जा रहे हैं तो plus I one into one minus I one into one, I one into one, ten voltage इसका विभव है तो प्लस का टेन बराबर हो जाएगा जीरो। अभी हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो I one इसमें एक जगह आ रहा है minus I one, I two दो जगह आ रहा है माइनस का फोर, माइनस का six I two, four I two और टू आई टू, माइनस का six I two minus two I three is equal to minus ten. हर जगह क्योंकि माइनस आ रहा है तो ये सारा प्लस में चेंज हो जाएगा, plus ten plus two I three plus six I two plus I one. तो एक समीकरण यहाँ पर मिल गया I one plus six I two plus two I three बराबर टेन। अभी हम बंद पास बी सी डी बी लेते हैं। बंद पास B C D B, B C D E B. तो सबसे पहले हम बी से सी तक गए, धारा की दिशा में जा रहे हैं तो माइनस ले सकते हैं, माइनस का टू आई टू माइनस का टू आई थ्री। तो यहाँ जो विभव पात हो रहा है two I two plus two I three हो रहा है, क्योंकि धारा की दिशा में जा रहे हैं तो इसको माइनस लिया जा सकता है। सी से डी की तरफ जा रहे हैं, यहाँ भी धारा की दिशा में जा रहे हैं तो माइनस ले सकते हैं, तो माइनस का टू आई टू माइनस का टू आई टू माइनस का टू आई थ्री माइनस का टू आई थ्री और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस टू आई वन।
बी से सी की तरफ़ गए, सी से डी की तरफ़ गए, अब डी से ई की तरफ़ जा रहे हैं और ई से बी की तरफ़ जा रहे हैं, तो एक ही विभव यहाँ पर दिखाई दे रहा है फाइव वोल्ट, जो कि माइनस का है, तो प्लस फाइव बराबर आ जाएगा ज़ीरो। अब हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसमें आई वन एक ही जगह नज़र आ रहा है, तो ये हो जाएगा two I one, I two दो जगह आ रहा है, two I two, two I two, तो माइनस का ही हो जाएगा four I two. I three भी यहाँ पे दो जगह आ रहा है, तो माइनस का four I three is equal to minus का फाइव। तो ये समीकरण यहाँ पर इसके साथ मैच कर रहा है, two I one, two I one, minus four I two, minus four I two, minus four I three, minus four I three बराबर माइनस फाइव। इस तरीके से आपने देखा I one, I two, I three में तीन बंद पास का प्रयोग करने से हमें तीन समीकरण प्राप्त हुए। इन तीनों समीकरणों से I one, I to तथा I three के मान को परिकलित किया जाए तो वह इस प्रकार आ जाएगा। इस प्रकार तीन समीकरण हमने प्राप्त किए I one, I two, I three में। उनसे जो अंतिम धारा निकलेगी I one, उसका मान होगा 2.5 एम्पियर, I to धारा का मान होगा 5 भागित एट एम्पियर तथा I three धारा का मान होगा 15 by eight ampere, 15 by eight ampere. अब किसी भी शाखा में हम विद्युत धारा निकाल सकते हैं। जैसे बीसी शाखा में विद्युत धारा निकालनी है तो बीसी शाखा में विद्युत धारा कितनी है, I two plus I three. I two I three का वैल्यू लगा दो तो five by eight plus fifteen by eight, ये यहाँ से आ जाएगा ट्वेंटी बाई एट, तो ये अगेन कितना आ जाएगा टेन बाई फोर, यानी ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव एम्पियर। तो बीसी शाखा में कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, 2.5 एम्पियर। उसी तरीके से एडी शाखा में, एडी शाखा में कितनी धारा प्रवाहित होगी, ये है यहाँ पर I one minus I two, I one minus I two. तो समीकरणों से हमने आई वन आई टू की वैल्यू निकाल ली है। I one कितना है 2.5 यानी five by two, I two कितना है माइनस का फाइव बाई एट, एट यहाँ से एलसीएम आ गया, तो ट्वेंटी माइनस फाइव, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन बाई एट एम्पियर। तो ए डी ब्रांच में, ए डी शाखा में जो धारा होगी वो पंद्रह बटे आठ एम्पियर होगी। तो इसी प्रकार बाकी शाखाओं में भी विद्युत धारा का मान निकाल सकते हैं। किरखॉफ के एक अनुप्रयोग के रूप में चित्र में प्रदर्शित परिपथ व्हीटस्टोन सेतु कहलाता है। सेतु में चार प्रतिरोध R one, R two, R three तथा आर फोर हैं। विकर्ण पर स्थित बिंदु ए तथा सी के मध्य एक विद्युत स्रोत संबद्ध है, अर्थात एसी बैटरी भुजा कहलाती है। दो शीर्ष बिंदुओं बी तथा डी के मध्य एक धारा मापी जी लगा हुआ है। यह बी डी भुजा गैल्वेनोमीटर भुजा कहलाती है। सरलता के लिए हम सेल का आंतरिक प्रतिरोध नगण्य मान सकते हैं। सभी प्रतिरोधकों से होकर धारा प्रवाहित होने के साथ साथ धारा मापी से भी आईजी धारा प्रवाहित होगी। सेतु की संतुलन की अवस्था प्राप्त करने के लिए प्रतिरोधों का मान इस तरह समायोजित करते हैं कि धारा मापी जी में प्रवाहित धारा शून्य हो जाए। उसके बाद हम बंद पासों A D B A, A D B A तथा सी डी बी सी पर, सी डी बी सी पर किरखॉफ के पास नियम को अनुप्रयुक्त करते हैं। तो इन दोनों बंद पास में किरखॉफ का द्वितीय नियम लगाने से हमें निम्न समीकरण प्राप्त होगा, minus I one R one plus zero plus I two R two बराबर जीरो। दूसरा जो बंद पास है सी बी डी सी, उससे समीकरण प्राप्त होगा I two R four plus zero minus I one R three. इन दोनों समीकरणों को सरल करने से अंतिम रूप से हमें प्राप्त हो जाएगा R two by R one बराबर R four by R three, जो कि सेतु के संतुलन की शर्त है। व्हीटस्टोन सेतु तथा इसका संतुलन प्रतिबंध अज्ञात प्रतिरोध के निर्धारण के लिए एक प्रायोगिक विधि देता है। अतः सेतु की संतुलन की अवस्था में यदि अज्ञात प्रतिरोध आर फोर है तो लिखा जा सकता है आर फोर बराबर R three R two by R one. Metre Setu Wheatstone सिद्धांत पर आधारित एक युक्ति है। अभी हम व्हीटस्टोन सेतु पर आधारित एक प्रश्न का अभ्यास करेंगे। प्रश्न इस प्रकार है।
और व्हीटस्टोन सेतु में शून्य विक्षेप स्थिति के क्या लाभ हैं? आर अज्ञात परिकलित करने के लिए किस अतिरिक्त माप की आवश्यकता होगी? यदि धारामापी में विक्षेप शून्य आए तो इस स्थिति में व्हीटस्टोन सेतु संतुलित होता है तथा इस स्थिति में प्रतिरोधों का अनुपात समानुपातिक होता है, अर्थात R two by R one बराबर R four by R three. शून्य विक्षेप की स्थिति के कारण प्रतिरोध का मापन शुद्धता से किया जा सकता है। शून्य विक्षेप की स्थिति का सबसे बड़ा लाभ यह है कि धारामापी का प्रतिरोध संतुलन अवस्था को परिवर्तित नहीं करता तथा धारामापी के आंतरिक प्रतिरोध तथा प्रतिरोध में प्रवाहित धारा को भी मापने की आवश्यकता नहीं होती। अन्य किसी विधि से, जैसे किरखॉफ लॉ से अज्ञात प्रतिरोध को निकालने के लिए प्रत्येक प्रतिरोध में प्रवाहित धारा तथा धारा मापी में प्रवाहित धारा के साथ इसके आंतरिक प्रतिरोध के मापन की भी आवश्यकता होगी। आप सेलों के श्रेणी क्रम तथा पार्श्व क्रम पर आधारित तथा किरखॉफ के नियमों पर आधारित प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। किसी परिपथ में धारा तथा वोल्टता निकालने में ये कितने महत्वपूर्ण हैं, प्रश्नों के अभ्यास से इसको समझने का प्रयास करेंगे। आप ये पता करेंगे कि किसी कार को सेल्फ स्टार्ट करने में प्रयुक्त बैटरी के स्थान पर उतनी ही वोल्टता प्राप्त करने के लिए ड्राई सेल को श्रेणी क्रम में जोड़ना उचित नहीं होता। व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत के अनुप्रयोगों का हम आगे के कार्यक्रमों में प्रस्तुत करेंगे। आज के कार्यक्रम का अभी हम यहीं पर समापन करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।